हाँ।
নিজৰ উপজা ঘৰলৈ আহি নষ্টালজিক চিৰাজুদ্দিন আজমল।
हमारी पैदाइश की जगह यही
আজমল হাউচৰ পৰা দূৰৰ এখন ঘৰ।
है।
जी।
हमारे पांचवा भाई छोटा बम्बई में
जी।
যি ঘৰে আজিও হাত বাউলি মাতে আজমল ভাতৃসকলক।
These are the two houses.
দালি আৰু বেঙেনাৰ সোৱাদ আজিও কিয় পাহৰা নাই চিৰাজুদ্দিন আজমলে? শৈশৱৰ কোনটো পুখুৰীত সাঁতুৰিছিল হাজী আজমল আলীৰ সন্তানসকলে? মহম্মদ চিৰাজুদ্দিন আজমলৰ সৈতে KAC NEWSৰ এক্সক্লুচিভ কথোপকথন।
आज हम अलीनगर में हैं और यहाँ पे क्यों है थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा, क्योंकि आज की हमारे जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम का जो मेहमान है वो बहुत ही ख़ास है। ये पूरा इंडिया में फेमस है as a politician, as a businessman. सब इनके घर देखे होंगे, इतना बड़ा बड़ा पैलेस, इतना बड़ा अच्छा घर, पर आज हम लेके आए इनकी रोड तक। ये है AIDF की working president, Ajmal group of companies जो है उसके डायरेक्टर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मोहम्मद सिराजुद्दीन अजमल। ये है आज की हमारे प्रोग्राम की मेहमान। पर ये खासियत, आज का प्रोग्राम का खासियत ये है कि हम कहीं मुंबई में या तो गुवाहाटी में या तो होजाई की जो पैलेस टाइप जो घर है उस घर से हम इंटरव्यू नहीं कर रहे। आज हम आए हैं होजाई की अलीनगर में, जहां इनका रूट है, जहां पे इनकी पिताजी वालिद हाजी अजमल अली साहब रहते थे, उनकी दादाजी अब्दुल मजीद साहब रहते थे, और यहाँ से शुरू हुई थी इनकी जो जर्नी अलीनगर से मुंबई, मुंबई से फिर पूरा गल्फ कंट्रीज जो भी है, आज दुनिया की जहाँ तक मुझे पता है मोर देन 50 कंट्रीज़ में इनका बिजनेस फैला हुआ है। और आज हम दिखाने जा रहे हैं इनकी रूट जो है, जहाँ से यहाँ शुरू हुई थी इनकी जर्नी, और जहाँ से हाजी अजमल अली साहब की जर्नी शुरू हुई थी, जहाँ से अब्दुल मजीद साहब की जर्नी शुरू हुई थी, जहाँ से मतलब शुरू हुई थी ये पूरा वर्ल्ड वाइड जर्नी जो है अभी आ, गल्फ में है, पूरा साउथ ईस्ट एशिया में है, पूरा इंडिया में है, कहाँ कहाँ नहीं है इनकी दुकान और कहाँ कहाँ नहीं है इनका घर। तो हम आए ये रूट जहाँ, रूट जहाँ पे बसा हुआ है इनका, उस रूट तक। और ये घर है जहाँ से इनका पहला जो अगर का प्लांट, इनका जो बिजनेस है वो परफ्यूम का है, और इनका जो प्लांट है, जो परफ्यूम बनाने का पहला प्लांट, इस लैंग्वेज में, हमारे लैंग्वेज में, यहाँ पे लोग, हमारे नहीं, यहाँ की लोकलाइट लैंग्वेज में इसको डेक बोलते हैं, जो प्लांट है इस घर से शुरू हुई थी। तो हम थोड़ा दिखाएंगे और थोड़ी देर में हम लेके चलेंगे मोहम्मद सिराजुद्दीन अजमल साहब के साथ। अजमल साहब, कैसे लग रहा है यहाँ पे आके? इतने मतलब सबसे पुराना घर ही है जहाँ तक लगता है मुझे।
हमारी पैदाइश की जगह यही है।
जी जी जी
हाँ, we we four brothers were born here.
जी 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 अच्छा अच्छा, आप यहाँ पे, यहीं पे पैदा होते हैं?
हमारे पांचवा भाई छोटा बम्बई में पैदा हुआ। जी हाँ, हम यहीं पर पैदा हुए और यहाँ तक कि हमारे वालिद साहब का भी पैदाइश यहीं का है।
अच्छा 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 जी जी अच्छा अच्छा, तो आपकी मतलब दादाजी का घर है ये बोल सकते हैं?
ये हमारा दादा घर है, एंसेस्ट्रल होम।
जी अच्छा अच्छा, तो कित
एंसेस्ट्रल होम ये वो पुरकी है जहाँ हम लोग मछली मारते थे, नहाते थे, हाँ, कुश्ती करते थे।
अच्छा अच्छा अच्छा, आप नहाए हैं यहाँ पे?
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो
अच्छा अच्छा, तो मतलब आप आसाम की ये जो, जो कल्चर है, नहाना, तालाब में नहाना, मछली वगैरह फिशिंग करना, इसे मतलब आपको पता है ये सब?
हम हम यहाँ से स्विमिंग सीख कर बम्बई गए।
अच्छा अच्छा
हाँ, हम लोग, हमारे आसाम का एक कल्चर है कि उठा के बच्चे को हौज़ में फेंक देते हैं।
जी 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 जी।
तो बच्चा एक बार, दो बार, तीन बार पानी पीता है, डूबता है, चौथी बार उठ के तैरना सीख लेता है।
अच्छा। अच्छा अच्छा
अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी ऐसे ही सीखा।
अच्छा अच्छा।
और ये this is a part of my childhood, हमारे बचपन का हिस्सा है।
अच्छा अच्छा। तो आप जब यहाँ पे मतलब जब पैदा हुए थे आप दादाजी उस वक्त थे?
हमारे दादाजी थे, हम जब 64 में बम्बई गए, दादाजी हयात थे, हम दादाजी बाद में उनका इंतकाल हुआ।
अच्छा। जी। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। तो यहाँ की जो बचपन था वो कैसा था? मतलब अमीरी था या गरीबी था या एक मिडिल क्लास टिपिकल जो मिडिल क्लास होता है?
देखिए, एक टिपिकल फार्मर का लाइफ था।
जी।
मैं सबसे छोटा बच्चा था पूरा गांव में, तो मेरी माँ को मैं मिलता नहीं था।
अच्छा। जी।
गांव वाले मेरे को ले जाकर कंधे पे डाल के खेती करते थे। ये सब खेती चारों तरफ है, तो मैं वहीं खेत में खाना खाता था इन लोगों के साथ।
अच्छा। अच्छा अच्छा। जी।
और मुझे ये बचपन का मुझे याद है, मेरी माँ भी बोलती थी कि तुझे उस ज़माने में खाने में क्या होता था, दाल और काला बैंगन और चावल।
जी। जी। जी जी। अच्छा ब्रिंजल।
बट आज तक इतना टेस्टी खाना मेरी ज़िंदगी में कभी मिला ही नहीं।
जी। अच्छा अच्छा। तो अभी मतलब आप पूरा दुनिया घूमते हैं, इतने देश घूमते हैं और अभी भी बोल रहे हैं मतलब वो खाना सबसे टेस्टी था।
अल्हम्दुलिल्लाह अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली वाकई वो टेस्टी है।
जी।
उसका टेस्ट मेरे को, अब देखिए ना, मैं छः साल का बच्चा हूँ, मेरे को अभी भी याद है कि इतना टेस्टी खाना आज तक मैंने फिर उसके बाद खाया।
जी जी। जी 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 जी।
खाना तो बहुत मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह, दुनिया भर दुनिया भर में खाते घूमते हैं।
अच्छा अच्छा। जी जी। जी जी। तो कितने उम्र में आप यहाँ से गए थे?
हम छः साल के थे जब गए।
अच्छा। आपके वालिद गए थे यहाँ से या आपके दादाजी गए थे बॉम्बे?
नहीं नहीं नहीं, हमारे वालिद साहब 1948 49 उस ज़माने में चले गए।
जी। जी जी।
51 में उन्होंने बिज़नेस चालू किया और हम लोगों को, हम सब भाइयों को, माँ को 1964 में लेकर गए।
जी। जी। अच्छा तो डिटेल्स में हम बात करेंगे इस बारे में तो पहले तो मैं ये पूछना कितने दिन बाद आए इस गांव में आप?
इधर इधर हम साल में एक बार तो आते ही है, इसलिए कि हमारा यहाँ से लोगों के साथ आना जाना, प्लस एक बहुत ही खूबसूरत मेमोरी है, याददाश्त है।
जी। अच्छा अच्छा। जी। जी जी।
साल में एक बार तो हम आते ही कम से कम।
अच्छा अच्छा।
बाकी भाई लोग तो कोई तीन साल, दो साल, कोई पाँच साल, कुछ लोग दस साल में नहीं आए होंगे, लेकिन हम आते क्योंकि हम हाँ, आसाम से जुड़े हुए हैं, प्लस हम तीन बार एमएलए, एक बार एमपी, तो इसलिए हम तो साल में एक बार पहले आते थे, अब साल में कभी बारह बार, कभी दस बार रेगुलर आना पड़ता
जी जी। जी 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 जी। जी जी जी। अच्छा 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 यहाँ पे आना पड़ता है। अच्छा ठीक है।
और जब हम समष्टि में आए, होजाई में आए, तो हम आते ज़रूर।
जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा। ठीक है आज मैं सब डिटेल्स में बात करेंगे थोड़ा आप भी घूम लीजिए थोड़ा याददाश्त आप थोड़ा मैं
जी जी। नहीं नहीं, मेरे को तो मेरे को तो देखो कुछ चीज़ ऐसा है जो ये जैसा मैंने कहा हाउस याद में है,
जी। जी। जी खैर का घर जो बोलते हैं यहाँ पे।
हाँ, हे हे हाउस, तो वो था।
जी। जी। जी।
और यानी उस ज़माने में लैंटर्न था, करंट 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 नहीं था, करंट नहीं था।
अच्छा लैंटर्न हाँ। जी। जी।
यहाँ कुछ ऐसे थे आम के झाड़, बड़े टेस्टी थे।
जी। जी अच्छा अच्छा।
तो अभी वो हम हम देख रहे हैं कि उसमें से सब काम आम के वो झाड़ कट गए, खट्टा मीठा आम था।
अच्छा। अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो उसके लिए हम अभी भी हम हर साल एक बार आके या बम्बई में मंगाते हैं आम, या हम यहाँ आके खा के जाते हैं।
जी। जी। जी।
यहाँ एक एक झाड़ है, एक झाड़ है वो बहुत ही टेस्टी आम है, वो वहाँ पर उस तरफ है आम का झाड़।
मतलब यहाँ की आम? जी जी। जी। जी जी जी। जी जी।
और मेरे दादाजी जो थे उनको अब्बा को भी बहुत शौक था खेती वगैरह।
अल जी। जी। अच्छा अच्छा।
हमारे दादाजी एनिमल्स बहुत पालते थे।
जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, तो भैंस, गाय, बकरी और हमारे अब्बा इसमें प्लांट्स लगाने में बहुत शौक़ रखते थे।
जी। जी। अच्छा।
मैं 1994 से मैं प्लांट्स ही में मेरे मैंने करोड़ों झाड़ लगाया होगा ऑल ओवर नॉर्थ ईस्ट।
अच्छा। जी। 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 अब्दुल साहब, आप पेड़ की बात की, आम की बात की, आम ऐसे भी इंडियन पॉलिटिक्स में काफ़ी मतलब फेमस हो गया, तो उस बारे में ज़्यादा जाएंगे नहीं हम। तो यहाँ के आम की बात की, ये घर जो ये था आपका पुराना, मतलब सबसे पुराना घर, ये मतलब जो हौज़ है, खेर का घर होता था।
जी हाँ, ये सबसे हम लोग यही पैदा हुए, बड़ा हुआ। जी हाँ,
तो अभी आप रहते इतने हाई राइज बिल्डिंग में, उस लाइफ और इस लाइफ में क्या डिफरेंस है आपका? मतलब एक फीलिंग डिफरेंट है, मतलब मैं अभी अमीर हो गया वैसे।
अल्हम्दुलिल्लाह। हम आज भी मेरे को जब रिलैक्स करना होता है ना, एक अगर का झाड़, एक संदल का झाड़, बीच में झूला लगा के मैं अभी भी सोता हूँ।
जी। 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 जी।
डबका में मेरा प्लांटेशन है, आप लोग भी आइए, दिल खुश हो जाएगा।
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसा है ना, मैंने कहा ना कि झाड़ मुझसे बात करती है, मैं झाड़ से बात करता हूँ।
जी जी। अच्छा अच्छा।
I love trees बहुत ज़्यादा।
एक लगाव है आप बोल। एक मैं सवाल करने वाला था जो आप बोल दिए, मतलब आपका हॉबी क्या है एग्जैक्टली? मतलब इस टाइम मिलता है हॉबी के लिए? इतना बिजी शेड्यूल है, पॉलिटिक्स, बिजनेस के बाद कुछ हॉबी?
मेरा मेरा देखो, अल्लाह अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा हॉबी ये है कि लोगों का भला करे, लोगों को नौकरी दे अपने, और हमको इसी में बहुत खुशी मिलती है।
जी। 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 जी।
इनफैक्ट आप लोग सुन के ताज्जुब करेंगे, मैं फॉरेन कंट्रीज़ में बाहर पहले जाता था छुट्टी में, आज तीन साल हो गया कहीं गया ही नहीं।
जी। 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 अजमल साहब, आपकी मतलब पढ़ाई वगैरह कहाँ से शुरू हुई थी, बचपन कहाँ से शुरू होता पढ़ाई?
मैं बचपन में बम्बई से पढ़ा हूँ, बम्बई से पढ़ा हूँ और मैंने फाइनल ईयर बीएससी मैंने ड्रॉप कर दिया, मैं कंप्लीट नहीं किया।
जी। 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 अच्छा अच्छा।
बिज़नेस का चमक दमक आ गया था आपको, तो लोगों ने कहा अरे क्या करेगा पढ़ के, अल्लाह ने बाप को इतना दिया है वही पैसे करेगा।
जी जी। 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 जी।
तो अल्लाह की मर्ज़ी, ये सब तकदीर होती।
जी।
तो मैंने फाइनल ईयर बीएससी ड्रॉप आउट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।
जी जी। अच्छा। आपने बिजनेस बिजनेस ज्वाइन कर लिया उस वक्त?
जी हाँ,
जी जी। तो ठीक है, तो आ, मतलब आपका बचपन पूरा मुंबई में ही है?
जी हाँ, मैं फ्रॉम फर्स्ट स्टैंडर्ड बम्बई में ही पढ़ा हूँ कॉलेज तक।
जी। जी। अच्छा अच्छा। वो बचपन कैसा था, मतलब अमीरी था या मतलब थोड़ा स्ट्रगलिंग था?
नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, कोई स्ट्रगलिंग नहीं, कोई बहुत ज़्यादा अमीरी नहीं था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सेल्फ सफिशिएंट।
जी। जी।
हमारे वालिद साहब जो कमाते थे, क्योंकि हलाल कमाते थे, बहुत बरकत होता था, अल्लाह का शुक्र।
जी। जी। अच्छा अच्छा।
हम लोग को
अरे ये ये जो द अजमल ब्रांड जो बन गया, वो कब से बना?
1951 से ही है।
जी।
पहले वालिद साहब करते थे, फिर भाई लोग ज्वाइन किए, अब हम लोग किए, भाई लोग फिर आस्ते आस्ते वो लोग दुबई चले गए, वहाँ सेटअप कर लिया।
जी। जी। अच्छा अच्छा। जी।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं और बदर भाई यहाँ पर से।
हम करने जा रहा हूँ, काफ़ी लंबा हो रहा है, फिर भी मतलब आप आपकी जो तीन बेटे बोले, क्या कर रहे हैं एग्जैक्टली, कहाँ पे एक ये रहता है कि भाई
एक बेटा मेरा पर्सनल बिजनेस देखता है, पर्सनल बिजनेस।
जी आपका पर्सनल बिजनेस। जी।
दो बेटे कंपनी में हैं।
अच्छा, ये लोग कहाँ से पढ़ाई वगैरह एजुकेशन?
जैसे बड़े दो, बड़ा बेटा छोटा बेटा बम्बई से ग्रेजुएशन किए, और मझला बेटा देवबंद से हाफिज़ कुरान भी हुआ और देवबंद से फारिग।
जी। जी जी। जी जी जी।
Is graduate of like Maulana Badruddin, he is also graduate of Deoband Islamic
ji. Islamic studies में। अच्छा, ओके अजमल साहब, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये रात प्रोग्राम हमारे स्पेशल गेस्ट है आज अजमल साहब।
तुम्हारा।
अगले मुलाकात प्रोग्राम में किसी और एक मेहमान के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए शुक्रिया।